मैं डॉक्टर कीर्ती माथुर, एसोसेट प्रवसर, पॉलिटिकल साइन्स गॉर्ण्मेंट मीरागर्स कॉलेच। गुड मॉर्णिंग स्टूडिंस, नए सत्र में आपका बहुत-बहुत स्वागत। मुहला सुखाड़ा युनिवस्टी के बीए पार्ट सेकिंड का फर्स पेपर का फर्स टॉपिक है संबिधान का अर्थ बैपरिभाशा, आज अपन उसके बारे में चर्चा करेंगे। राज्जी का रूप चाहें लोकतंत्रात्मक हो या अधिनायक वादी, अवश्यक रूप से उसका अपना एक जीवन मार्ग अर्थात संबिधान होता है। लोकतंत्र की इस्थापना के पूर्व, फ्रांस में निरंकुष राजाओं का शासन था। लुई चौद्वें कहा करता था, I am the state, मैं ही राज्य हूँ। अर्थात ये शासक अपने इच्छा को ही कानून मानते थे, किन्तु इनके शासनकाल में भी फ्रांस में एक प्रकार के संबिधान की सत्ता विद्यमान थी और कुछ ऐसे कानून थे, जिनका उलंगन शासक के द्वारा भी नहीं किया जा सकता था। राज्य के लिए संबिधान की अनिवारेता बताते वे, जहलेनेक ने लिखा है कि संबिधान ही राज्य की कल्पना नहीं की जा सकती, संबिधान के अभाव में राज्य राज्य ना होकर एक प्रकार की अराजत्ता होगी। मानव शरीर के संदर्व में संबिधान के अंग्रेजी पर्यायवाची शब कॉंस्टिटूशन का प्रयोग मानव शरीर के धाचे और उसकी बनावट के लिए किया जाता है। जिस प्रकार मानव शरीर के संदर्व में कॉंस्टिटूशन का अर्थ शरीर के धाचे वैगठन से होता है। उसी प्रकार राजनीती विज्ञान में कॉंस्टिटूशन का विप्राय राज्य के धाचे और संगठन से होता है। राजनीती विज्ञान के विद्वानों ने संविधान की विबिन परिभाशाएं दी हैं। जैसे प्रोफिसर डायसी के अनुसार वे सब कानून संविधान में सम्मिलित होते हैं जिनका राज्य में प्रभुत्व शक्ती के प्रयोग अध्वा वित्रण पर प्रत्यक्ष या एप्रत्यक्ष रूप से प्रभाव पड़ता है। गिलक्राइस्ट के अनुसार सम्मिधान उनलिकित या एलिकित नियोमों अथ्वा कानूनों का समो होता है जिनके द्वारा सरकार का संगठन, सरकार की शक्तीयों, विबिन अंगों में वित्रण और इन शक्तियों के प्रयोग ए सामानने सिध्धान्त निश्चित किये जाते ब्राइस ने सम्विधान की परिभाशा देते वे लिखा कि सम्विधान ऐसे नेशित नियमों का एक संग्रह होता है जिन में सरकार की कार्यविधी प्रतिपादित होती है और जिन के त्वारा संचालन होता है डॉक्टर फाइनर के अनुसार सम्विधान उन आधार भूत राइन्दिक संस्थाओं की विवस्था होती है वूलजे ने सम्विधान की परिभाशा देते वे कहा कि सम्विधान उन नियमों का समू कहलाता है जिनके अनुसार सरकार की शक्ती, शासित के अधिकार और दोनों के संबंधों का समायोजन होता है उप्रूक्त परिभाशों का विशलेशन करने पर ये निशकर्ष सामने आता है कि किसी भी राज्ये के सम्विधान में तीन बातें प्रमुक होती है पहला व्यक्ती व्यक्ती का पारस्परिक संबंध दूसरा व्यक्ती और राज्ये अर्थात शासक और शासित का संबंध और तीसरा सरकार के संगठन उसके धाचे और सरकार के विविद अंगों का पारस्परिक संबंध संविधान के द्वारा किया जाने वाला तीसरा कार्य ही अधिक महतपून है अतहे संविधान राजकिये आच्रन का वहविधान होता है जिसके द्वारा व्यक्ती और व्यक्ती एवं राज्य के पारसपरिक संगंत को निश्चित किया जाता है एवं जिसके द्वारा सरकार के विविद अंगों का सुरूप एवं गठन उनकी शक्ती और सरकार के विविद अंगों का पारस पर एक सम्मन्द निश्चित किया जाता है जैसे सरकार के कित्ते अंगे, कार्य पालिका, विवस्थापिका, नयाय पालिका, तीनों अंगों के क्या कार्य हैं, तीनों के आपस में क्या सम्मन्द हैं, किस तरह से एक अंग का दूसरे अंग पर नियंतरन स्थापित होता है इस तरह से सम्विधान में इन सब बातों का धिन किया जाता है थैंक यू